Good morning everyone, welcome back to my channel. आज का दिन थोड़ा भाग दौड़ वाला होने वाला है और सुबह की शुरुआत ही हुई है मेरी दूध गिरने से। अभी जो आपने देखा, मैं दूध उबालने के लिए रख के थोड़ा सा इधर उधर डिस्ट्रैक्ट हो गई और दूध काफ़ी सारा उबल के गिर गया। कभी कभी तो थोड़ा ही गिरता है, कभी कभी बहुत सारा गिर जाता है। तो उसको फटाफट साफ़ किया और सिद्धार्थ के लिए टिफ़िन की मैं तैयारी कर रही हूँ। आज एक्चुअली उसका एक फंक्शन है स्कूल में, एक एनुअल फंक्शन आप समझ लीजिए, लेकिन कुछ अलग तरीके से होता है इनके स्कूल में। एक दिन नहीं होता है, अलग अलग क्लासेस के हिसाब से अलग अलग डेज़ रखे जाते हैं, तो तीन चार दिन वो चलता है। तो डे टू था और आज सिद्धार्थ की उसमें परफॉर्मेंस है कीबोर्ड की, और उसको सूट पहन के जाना है। थैंकफुली इस बार हमने सूट ले लिया उसका, तो यहाँ भी वो काम आ गया। तो बस अभी वो नहा के आया है, तो बस उसको थोड़ा सा तैयार कर दूँगी। बेसिक तो वो अच्छे से अपना तैयार हो ही जाता है, स्कूल स्कूल के कपड़े तो खुद ही पहन लेता है, बट सूट वगैरह थोड़ा सा देखना पड़ता है। और वैसे भी आजकल जो विंटर के कपड़े हैं ना, इनर के ऊपर वो जो लेयरिंग वगैरह करने में ना बच्चे ठीक से कपड़े पहन नहीं पाते हैं। कभी उनकी बाजू से कुड़ जाती है तो कभी पैंट पहनते समय अंदर का जो इनर है उसको पूरा घुटनों तक चढ़ा लेते हैं, तो वो सब थोड़ा सा देखना पड़ता है। तो बस थोड़ा उसको तैयार कर दूँ और फिर मुझे तैयार होके हस्बैंड तो ऑफिस निकलेंगे क्योंकि टाइमिंग थोड़ा सूट नहीं कर रही है फंक्शन की। बाकी मैं तो फटाफट बस इसको रेडी करूँगी, थोड़ा बहुत कुछ नाश्ता बनाऊँगी। लेकर नहीं जा रहे हैं हस्बैंड ऑफिस तो वो नहीं बनाना है मुझे, बट अभी खाने के लिए कुछ बहुत उनके लिए मैं बना दूँगी और फटाफट मैं रेडी होके निकल जाऊँगी सिद्धार्थ के स्कूल। और कोट पहनाते समय सिद्धार्थ की पॉकेट से मुझे मिली माचिस। तो ये माचिस एक्चुअली जब वो पटाखे वटाखे जलाने के लिए छठ वाले दिन घूम रहा था ना इधर उधर, तभी उसने अपने पॉकेट में रखी होगी। मैंने भी ध्यान नहीं दिया, पॉकेट चेक नहीं किया, ऐसे ही फोल्ड करके मैंने बेड में रख दिया था इसका सूट। तो अभी जब निकाला तो वो माचिस निकली, तो वो भी हंस रहा है कितने दिन से ये रखी हुई है इसी के अंदर।
और आज का दिन तो मेरा सुबह से ही काफ़ी हेक्टिक होने वाला है, जैसे मैंने बताया। पहले तो हम साढ़े पाँच बजे उठ गए, अपना वॉक वगैरह वो सब मैं करके आई। फिर सिद्धार्थ का टिफ़िन मैं बनाने में लगी, फटाफट रेडी हुई। उसके बाद साढ़े नौ बजे से प्रोग्राम स्टार्ट होने वाला था, तो हस्बैंड के साथ ही मैं निकल गई थी। वो अपना ऑफिस चले गए और उन्होंने मुझे ड्रॉप कर दिया स्कूल में। और स्कूल से वापस निकलते ही हमारा प्रोग्राम था सरोजिनी नगर जाने का। मेरा और रचना का प्रोग्राम था कि चलो एक बार होकर के आते हैं सरोजिनी नगर, और पूरा हम वहाँ शाम तक रहने वाले थे। और सिद्धार्थ जो है वो जाने वाला था अद्विक के घर आज, तो वो तो वहाँ से उधर निकल जाएगा, तो उसकी जो एक टेंशन रहती है ना स्कूल से लाने वाने की, वो नहीं है। तो बस अभी फटाफट नहाती हूँ, तुरंत अभी नहीं मिल पाऊँगी, फिर मैं मिलती हूँ आपसे जब मैं सरोजनी के लिए हम लोग निकल रहे होंगे ना, ठीक उसी समय मिलूँगी, क्योंकि ऑब्वियसली स्कूल का जो भी शूट करूँगी वो मैं कुछ यहाँ ज़्यादा शेयर नहीं कर पाऊँगी। और यहाँ पे बहुत सारे बच्चे थे तो थोड़ा मैंने ब्लर कर दिया है। सिद्धार्थ आपको दिख रहा होगा, उतना पहचान में नहीं आ रहा होगा, बट फिर भी आप पहचान तो जाओगे ही सिद्धार्थ को, तो आप कैसे भी पहचान जाओगे, मुझे पता है। तो उसका परफॉर्मेंस हुआ और मैं यहाँ पे ना वेट कर रही हूँ, वापस आ गई हूँ मैं, सोसाइटी में हूँ अपने। रचना से कहा था मैंने कि मैं वापस सोसाइटी में ही आ जाऊँगी, फिर हम वहाँ से साथ में चलेंगे। तो घर नहीं गई, मैं गेट के पास ही वेट कर रही हूँ, क्योंकि हमारी घर के पास ही फिर मेट्रो है, तो हम वहाँ से फिर सीधा निकल जाएंगे सरोजिनी नगर। तो वो भी आ गई है, वो भी हड़बड़ दड़बड़। हम महिलाओं का यही है कि घर के काम से फ्री होके निकलना इतना मुश्किल होता है, निकलो तो हड़बड़ी में, वापस आओ तो हड़बड़ी में, और वहाँ रहो तब भी दिमाग घर पे ही लगा रहता है। लाओ, धन्यवाद तुम्हारा, बहुत बहुत शुक्रिया भूखी को खाना खिलाने के लिए।
अरे चुप रहो बाबू।
<laughs> सही में मैं कुछ आज मेरे घर में कुछ बना ही नहीं है, बस सिद्धार्थ को मैक्रोनी बना के दिया।
हाँ वो तो
और ये अच्छा, ये पूरी जुगाड़ करके लाई हो।
मिर्चे का चाल है ऐसे।
अरे वाह, बैठने की जगह।
रोल एक रोल कर लो और क्या, रोल रोल करके खाओ।
हाँ बस।
हस्बैंड ने तो सुबह एग खा लिए थे, तो उनका ब्रेकफास्ट उन्होंने बोला कि मैं एग ही खा लूँगा, तो मैंने फिर अपने लिए कुछ बनाया नहीं। थोड़ी सी मैक्रोनी वैसे बचाई थी मैंने, उसको भी खाने का मुझे समय नहीं मिला। तो रचना को बोला था, मैंने फ़ोन पे बात हुई थी कि मैंने यार कुछ ब्रेकफास्ट नहीं किया, तो उसने जो बनाया था वो सब पैक करके ले आई। पूरी बनाई थी उसने जो अचार के साथ वो रख के लाई, साथ ही फ्राइड राइस बनाए थे। तो फ्राइड राइस तो मैंने अभी यहाँ नहीं खाया, वो हमने सरोजिनी नगर में सारी शॉपिंग वगैरह करने के बाद लास्ट में दोनों ने खाए। बाकी पूरी और अचार खा के ना बड़ा अच्छा लगा, एकदम भूख लग गई थी मुझे तेज़ वाली। क्या आएंगे हम पूरा सरोजनी घाट लूट म, लूट मचाने जा रहे हैं।
सही में।
<laughs> देखो भीड़, ये देखो यहीं से भीड़ मिल जाएगी तुमको।
हाँ, भीड़ मिलेगी सरोजनी में तो।
मैं ना पहली बार मेट्रो से सरोजनी नगर आ रही हूँ, इससे पहले मैं कभी नहीं आई मेट्रो से। हम लोग हमेशा गाड़ी से ही आते हैं, और क्योंकि सिद्धार्थ की क्लास भी जिस दिन रहती है तो वहाँ से यहाँ की दूरी कुछ किलोमीटर्स की है, तो हम लोग आ जाते हैं यहाँ पे। तो आ, मतलब अलग से ऐसा कुछ गाड़ी में भी आने में एफर्ट नहीं करना पड़ता है। तो पहली बार मेट्रो से आई, और जैसे ही मेट्रो से ऊपर के लिए आ रहे थे ना, सीढ़ी पे थे, वहीं से फिर आवाज़ें आनी स्टार्ट हो जाती हैं, पचास रुपये, सौ रुपये, ये वो। और देखो मेट्रो से बाहर निकलते के साथ ही आपको इस तरीके से ये सारी आ, कुछ एसेसरीज़ वगैरह हैं फ़िलहाल तो यहाँ पे, और बहुत सारे कोट वगैरह भी हैं। तो ये पचास रुपये के पूरे बंच के बंच आपको मिल रहे थे, क्लचर्स के, रबड़ बैंड के, पूरा मतलब बंच, पैकेट के पैकेट। जबकि ये एक आता है पंद्रह रुपये, बीस रुपये, पच्चीस रुपये के, सस्ते वाले मैं बता रही हूँ, ऐसे जो नॉर्मल एवरीडे यूज़ वाले होते हैं। और यहाँ पे ऐसे मिल रहे थे। ये वाले थे, इयररिंग्स थी, दस की पाँच मिल रही थी। कैसे भैया ये?
सौ रुपये का।
नहीं चाहिए ही नहीं जब। सरोजिनी नगर के वे में ना, ये सरोजिनी नगर भी शुरू भी नहीं हुई है मार्केट, ये बस मेट्रो के बाहर की ऐसे ही जगह है जहाँ पर ऐसे लगे हुए हैं। यहीं से बहुत सारे कोट, स्वेटर वगैरह शुरू हो गए थे, हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ में थे ये। तो देखे हमने, बट अच्छे नहीं थे ये। मुझे लगा एकदम चुने हुए, जो पूरा वीक बिके नहीं होंगे, एकदम चुने हुए डिफेक्ट के साथ या अच्छे नहीं दिखने वाले, वो यहाँ पे इन्होंने सौ सौ रुपये में रखे हुए थे।
खैर हमने एक नज़र मारी तो सही इन एक दो दुकानों पे, बट हमको पसंद नहीं आया, तो फिर हमने यहाँ से छोड़ के फिर हम सीधा मार्केट की तरफ ही आगे बढ़ गए। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मे भी कोई अच्छा पीस निकल आए, क्योंकि हमने उतना टाइम दिया भी नहीं, क्योंकि हमारे पास टाइम ज़्यादा था नहीं कि बहुत टाइम है, मुश्किल से पाँच दस मिनट हमने ऊपर ऊपर नज़र मारी। तो मे बी अगर थॉरली अच्छे से चेक किया जाए तो यहाँ भी अच्छा कुछ मिल जाए, ऐसे ही होता है सरोजनी में। और यहाँ स्वेटर्स थे, दूर से देखो तो बड़े अच्छे अच्छे कलर्स वगैरह दिख रहे थे, बट पास जाके देखा तो कुछ जमा नहीं, तो ये भी मैंने छोड़ दिया। ये है यहाँ का गेट नंबर थ्री और इसी के पास मेट्रो है, मतलब मेट्रो के सबसे पास ये गेट नंबर थ्री पड़ता है। तो यहाँ से हमने एंट्री की और ये देखिए ऊपर से ही आपको कितनी भीड़ दिख रही है। और फिर कुछ दूर तक जो मतलब कहते हैं ना, गेट से थोड़ा देर का रास्ता ही ऐसा था जिस पे कम भीड़ थी, उसके बाद तो अंदर ऐसी भीड़ थी, एक जगह खड़े हो जाओगे ना तो धक्का मार के वो दूसरे छोर तक आपको पहुंचा ही देंगे। फिर हम यहाँ पे देखने लगे, सिर्फ दो ढाई घंटा या तीन घंटा हमने यहाँ स्पेंड किया होगा, सिर्फ एक ही लेन में थे हम लोग, क्योंकि इतनी सारी यहाँ पे जो चीज़ें हैं, मोस्टली जो विंटर का सामान है वो इसी लेन में बहुत अच्छा मिलता है। जैसे कि हमको कोट देखने थे, मुझे भी लेने थे, रचना को भी लेने थे, तो मैंने यहाँ पे एक दो कोट देखे और कई दुकानों में देखने के बाद मैंने परचेज़ किया है, तो तो घर जाके आपको दिखाऊंगी। और ये आ, मतलब बताते तो बहुत महंगे महंगे भी हैं, आ, वही चीज़ को कोई सोलह सौ भी बता रहा था, कोई नौ सौ भी बता रहा था और कोई पाँच सौ भी बता रहा था, मतलब सेम, एकदम सेम डिट्टो चीज़, कोई अंतर नहीं उसमें, क्वालिटी वगैरह सब सेम। तो अगर थोड़ा सा यहाँ के सामान की नॉलेज ना होना तो अच्छे तरीके से आप बेवकूफ़ भी बन सकते हो इस जगह पे, और बहुत रीज़नेबल प्राइस में भी चीज़ें ख़रीद सकते हो, थोड़ी सी नॉलेज हो जाए अगर कि हाँ कैसा सामान कितनी रेंज में मिल जाता है। तो इस तरीके से सौ रुपये, दो सौ रुपये में स्वेटर, तीन सौ रुपये में पफ़र वाली जैकेट्स, कोट्स, बहुत कुछ था। मतलब है तो सामान यहाँ पे बहुत कुछ। एक बार अगर आप यहाँ पे आ गए तो ये वन स्टॉप जगह है जहाँ पे boots, purse, jewelleries, accessories, clothing, winter clothing, even summer clothing भी थी कई जगह पे, सब कुछ मिल जाएगा आपको।
हाय एवरीवन, आज हो गया नेक्स्ट डे और कल जो है ना वहाँ से आने के बाद बहुत ज़्यादा ऐसे थकावट सी हो गई थी और इतनी ज़्यादा भीड़ भड़क्के में भाई बाप रे, हम लोग वीक डेज़ में ये सोच के गए थे कि भीड़ ज़्यादा नहीं मिलेगी, लेकिन इतनी भयानक वाली भीड़ थी ना वहाँ पे। कुछ देर तक तो मैंने वीडियो वगैरह शूट की, बट उसके बाद तो मोबाइल हाथ से निकालना मतलब आपका मोबाइल या तो गिर जाएगा या तो कुछ गड़बड़ हो जाएगा, तो मोबाइल फिर मैंने निकाला ही नहीं बाहर। मैं बहुत ज़्यादा शॉपिंग तो सोच के भी नहीं गई थी, मेरे दिमाग में एक दो चीज़ थी जो वहाँ पे मिलती हैं, मैंने सोचा वो मिल जाएंगी तो ले लूँगी।
तो ले लिया है मैंने जो जो तो आज दिखा भी देती हूँ इसी वीडियो में। मैंने सोचा कि ये वीडियो सिर्फ हम सरोजिनी नगर पे डेडिकेट करते हैं, तो इसी वीडियो में मैं आपको दिखा भी देती हूँ कि मैंने वहाँ से क्या-क्या सामान परचेज़ किया है। देखिए, क्योंकि अभी सीज़न है, ठंड बढ़ रही है, तो वहाँ पे भीड़ बहुत ज़्यादा है और जब भीड़ बहुत ज़्यादा होती है तो वो लोग बहुत ज़्यादा प्राइस भी नहीं तोड़ते हैं। तो यूजुअल जो प्राइस हैं वहाँ पे होते हैं किसी चीज़ के, उससे ज़्यादा में आपको सामान मिलेगा। तो मुझे तो उतना मतलब ठीक है, आप ऐसे मॉल से अगर कंपेयर करें तब तो बहुत ही सस्ता सामान है, लेकिन अगर आप उसी मार्केट से कंपेयर करें तो थोड़ा सा अभी ऊपर ही है। ज़्यादा बार्गेन वो लोग नहीं कर रहे हैं, चीज़ों के दाम ना बढ़ा चढ़ा के रखे हुए हैं, तो ये सब चल रहा है थोड़ा। और भीड़ इतनी ज़्यादा है कि एनीवेज उनका बिकेगा ही बिकेगा सामान, क्योंकि जो सरोजिनी नगर से इतनी दूर दूर से आए वो कुछ ना कुछ लेकर तो जाएगा ही। जैसे मैं दो चीज़ें सोच के गई थी और कई चीज़ें ले आई हूँ, तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। हाँ, आप भी अगर जाने का प्लान कर रहे हो तो जाओ भाई अपने रिस्क पे, बट मैं तो अब नहीं जाऊँगी दोबारा। अगर जाना है ना तो मुझे लगता है नवंबर वगैरह में सबसे बेस्ट रहता है, या फिर दिसंबर की बिगनिंग में, उतना ज़्यादा लोग नहीं भिड़े हुए होते हैं। अभी तो इस टाइम तो बहुत है, बहुत ज़्यादा हालत ख़राब है वहाँ की। तो सबसे पहले तो मैं हस्बैंड के लिए तीन टी शर्ट्स लेके आई हूँ। तो यहाँ पे ये इस तरीके की टी शर्ट वो जो सौ रुपये दो सौ रुपये ऐसे लगा के रखते हैं ना, उनमें ये टू हंड्रेड टू हंड्रेड की टी शर्ट मिल रही थी। एकदम ब्रांड न्यू टी शर्ट है, ऐसा नहीं है कि इनमें ज़रा सा भी कुछ है। इनमें ना एच एन एम का यहाँ पे आ, मतलब टी शर्ट के पीछे जो ब्रांडिंग होती है ना, आ, वो एच एन एम की है, टैग भी एच एन एम का है। अब मुझे बिल्कुल नहीं पता कि ये है या नहीं है, मुझे बिल्कुल नहीं पता। बट अगर टी शर्ट की बात करें तो इसका कपड़ा सुपर फाइन है, बहुत अच्छा कपड़ा देख के ही मैंने ले लिया। मैंने कहा H M H N M की हो ना हो उससे क्या फ़र्क पड़ता है, कपड़ा बहुत अच्छा है। प्लेन टी शर्ट्स हैं, ऐसी टी शर्ट तो लगती ही हैं। तो एक ये ब्लू में ली है, एक प्लेन मैंने वाइट में ली है और एक मैंने ब्लैक कलर में ली है, वो हस्बैंड पहन भी गए हैं। तो ये तीन टी शर्ट मैंने ली है टू हंड्रेड रुपीज़ में, तीनों मतलब नहीं, two hundred two hundred each, six hundred की टी शर्ट हैं, तो बहुत सस्ती हैं। ऐसे भी आप टी शर्ट अगर कहीं से भी लो, चाहे आप शॉप से लो चाहे मॉल से लो, सिक्स हंड्रेड से स्टार्टिंग है और बारह सौ, चौदह सौ, पंद्रह सौ तक टी शर्ट जाती हैं, तो उस हिसाब से तो बहुत अच्छी हैं। तो उनके लिए बस वही एक सामान लिया है, क्योंकि वो तो साथ में गए नहीं थे, तो फिर कुछ लेकर आती, पता चलता पसंद आया है या नहीं आया, तो दिक्कत हो जाती। फिर सबसे सस्ते आइटम से हम स्टार्ट करते हैं। ये एक वेलवेट की स्कर्ट है, तो पचास पचास रुपए के लगे हुए थे, वही जो सर्कल में ना हैंगर्स पे लगा के रखते हैं। तो मैंने यूं ही चलते फिरते बस इसको उठा लिया, बस मतलब इसको लेके मेरे दिमाग में कुछ है नहीं कि इसको मैं कैसे पहनूंगी या नहीं, बस मुझे लगा अच्छी लग रही है उठा लो, बस ऐसे लिया मैंने इसको। और दाम भी ज़्यादा नहीं था, पचास रुपये था, तो मैंने ले लिया।
उसके बाद मैंने शॉप जो होती है अंदर उनसे लिया है एक ये स्कर्ट। इसका पूरा मेरे दिमाग में है कि मैं इसको कैसे पहनूंगी। वूलन स्कर्ट है, इस तरीके से ऊपर का ये है और ऐसे पूरा स्कर्ट है, घुटने से नीचे आएगा ये, और ब्राउन कलर की है। ऐसी बहुत सारे कलर में बहुत सारी स्कर्ट्स थी वहाँ पे। और ये मुझे मिली है, उन्होंने साढ़े तीन सौ बोला, ढाई सौ में दिया। बट अगर आप थोड़ा, मैंने कहा ना अभी भीड़ है तो इसकी वजह से वो लोग दाम कम नहीं कर रहे हैं, थोड़ा आगे पीछे होके जाओगे तो शायद ये दो सौ डेढ़ सौ में भी मिल जाए, कुछ कह नहीं सकते। उसके बाद जो सौ सौ रुपये वाले हैंगर में लगा के रखते हैं उसमें से मैंने ये एक हाफ स्वेटर लिया है। हाई नेक है, बहुत सॉफ्ट स्टफ़ है और बिल्कुल मतलब एकदम फ्रेश जैसा पीस होता है वैसा है। साइड में ऐसे, तो ये लेयरिंग के लिए बहुत अच्छा है। आप अगर वाइट या ब्राउन कलर में कुछ ऐसे फुल स्लीव्स का पहन रहे हो, उसके ऊपर इसको लेयर करके बहुत सुंदर लगेगा। तो जब पहनूंगी ना मैं इसको तो दिखाऊंगी आपको मैं क्या सोच के इसको लेकर आई हूँ। उसके बाद वो भी हंड्रेड रुपीज़ का है, वो स्वेटर जो मैंने दिखाया है ये भी हंड्रेड रुपीज़ का है। तो ये आ, मतलब ऐसे थिक वाले जो स्वेटर होते हैं ना, क्योंकि मुझे सर्दी लगती है भाई तो मैं थोड़े मोटे ही स्वेटर देख के लेती हूँ। बाकी इसी प्राइस में वहाँ पे थोड़े पतले वाले भी स्वेटर थे। तो ये लेमन कलर में बहुत सुंदर लग रहा है, ये वाला स्वेटर मैंने लिया है, ये भी हंड्रेड का है। उसके बाद ये शायद वन फिफ्टी का था या टू हंड्रेड का था, ऐसे ही कुछ था। नहीं टू हंड्रेड का तो नहीं रहा होगा, या तो वन फिफ्टी का या तो हंड्रेड का, ऐसे ही था ये। तो एक ये भी एकदम लाइट कलर में, ब्लू कलर में एक ये मैंने लिया है स्वेटर, ये भी थोड़ा थिक वाला ही है। उसके बाद जहाँ से मैंने वो स्कर्ट ली ना शॉप से, उसी शॉप से मैंने ये वूलन ड्रेस लिया है। ये ये काफ़ी लॉन्ग सा ड्रेस है, वाइट नहीं है, क्रीम कलर है ये, और बहुत सुंदर। मुझे, मैं इसको सोच के गई थी कि मुझे ऐसा एक ड्रेस चाहिए, एक ऐसा ब्राउन है मेरे पास, मुझे वाइट चाहिए था। और ये किसके साथ स्टाइल करूँगी वो मैं दिखाऊंगी, मैं लेकर आई हूँ वो भी। वो है कोट एक ख़रीदा है मैंने और मैंने उसको वॉश भी कर दिया, तो वो भी बाहर है, बट उसकी फ़ोटो मैं यहाँ पे डाल दूँगी। बाय the way ये जो ड्रेस है ये उन्होंने साढ़े छः सौ बताई थी, लेकिन दी है फोर हंड्रेड में, और मुझे लगता है थ्री हंड्रेड में आराम से मिल जाएगी, अगर इतनी भीड़ नहीं होती ना तो आराम से थ्री हंड्रेड में मिल जाती, बट फोर हंड्रेड के हिसाब से भी ये काफ़ी अच्छी ड्रेस है। और ये जो मैं कोट लेके आई हूँ ना वहाँ से, ये वाला कोट जो है उन्होंने साढ़े नौ सौ बताया था, बट ये मुझे दिया है उन्होंने फोर फिफ्टी रुपीज़ में। तो एक तो मैं ये ले आई हूँ, एक मैं ढूंढ रही थी पूरा मार्केट में, मैंने ढूंढा डार्क ब्राउन जैसा मुझे चाहिए था, और बहुत ज़्यादा लंबा नहीं चाहिए था, वो थोड़ा मतलब छोटा चाहिए था, और जैसा मतलब मेरे दिमाग में फ्रेमिंग था वैसा एग्जैक्ट मुझे मिला नहीं, तो मैंने लिया नहीं। बाकी वहाँ पे ऐसे कोट तो इतने हैं ना, सौ सौ रुपये से लेके दो सौ रुपये, सौ वाले भी हैं, दो सौ वाले भी हैं, चार सौ वाले भी हैं, हज़ार वाले भी हैं, तो आप कोई भी मतलब उनमें से सेलेक्ट कर सकते हो। और काफ़ी कुछ रचना भी लेकर आई है, तो उसका तो ऑब्वियसली मैं दिखा नहीं पाऊँगी। और यहाँ पे है ये बेल्ट, तो ये बेल्ट वाले, परफ्यूम वाले, सन ग्लासेस वाले, वॉचेस वाले बहुत घूमते रहते हैं, बहुत तगड़ा बार्गेन उनमें चलता है। ढाई सौ रुपये की दो बेल्ट उन्होंने बोली थी और हंड्रेड में दो उन्होंने दे दी, एक ब्राउन और एक ब्लैक में ये लेकर आई हूँ। तो बस यही इतना ही सामान लेकर आई हूँ मैं। बताइएगा आपको कैसा लगा सारा सामान, जो मुझे बहुत ही अच्छा मन को भा जा रहा था, बस मैं वही ले रही थी। ये सोच के नहीं गई थी ये भी लेना है वो भी लेना वो भी लेना है, ऐसा नहीं था। ज्वेलरी वगैरह तो वहाँ बहुत ही बढ़िया मिलती है, बहुत सस्ती मिल रही थी। इयरिंग्स वगैरह तो खुद बोल के दे रहे थे कि सौ के सौ के पाँच, तो आप छः भी लगवा लो तो वो आराम से दे देंगे। बट मैंने लिए नहीं क्योंकि मैं उतना पहनती नहीं हूँ, जितने हैं उतने ही नहीं पहन पाती हूँ मैं। आ, तो फिर मुझे जो समझ में आया मैंने ले लिया। बाकी आप एक बार चक्कर लगा के आइएगा, वीकडे में ही जाइएगा। जब वीकडे में ये हाल है तो वीकेंड पे पता नहीं क्या होगा। तो चलिए आज की वीडियो में यहीं पे एंड करती हूँ। होपफुली आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। कुछ भी अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर दीजिएगा। बाकी मिलती हूँ कल एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, take care, bye bye.